Hello friends, welcome to study master. I hope you all are good. मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति और फ्रेंड्स आज है 20 अप्रैल और देखते हैं आज हम इस वीडियो में 20 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी current affairs के क्वेश्चंस बनते हैं वो डिटेल से डिस्कस करेंगे। सो आप लास्ट तक ये वीडियो देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। जैसे कि फ्रेंड्स आपको daily पता है कि मैं आपको एक लास्ट में टेस्ट देती हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट करना होता है। सो कल वाला टेस्ट था उसका क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर आज भी वीडियो के लास्ट में मैं आपको टेस्ट क्वेश्चन दूंगी। सो जो कल का क्वेश्चन था वो है किस देश में मुजीब नगर दिवस मनाया गया? इसका आंसर था वो है बी यानी कि बांग्लादेश में। बांग्लादेश में जो है मुजीब नगर दिवस मनाया गया है। सो फ्रेंड्स काफ़ी मोस्ट ऑफ the students ने आंसर सही कमेंट किया है। सो आज भी आपको जो टेस्ट दिया जाएगा वो हम वीडियो के लास्ट में देखेंगे और उसका आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा, इससे कि आपको current affairs की रिवीजन भी होती रहेगी साथ साथ। और फ्रेंड्स अगर किसी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए जिससे कि आपको हमारे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। सो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज के लेक्चर और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है विश्व प्रेस दिवस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? I repeat my question, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? इसका जो सही उत्तर है फ्रेंड्स वो है सी यानी कि नॉर्वे। नॉर्वे को जो फर्स्ट रैंक आया है, ठीक है। आपको बता दें कि इसमें कितनी टोटल कंट्रीज है जिन्होंने पार्टिसिपेट किया। इसके अंदर जो है 180 कंट्रीज है जो पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। फर्स्ट पर नॉर्वे आया है, सेकंड रैंक जो आया है वो भी देख लेते हैं। सेकंड रैंक आया है फिनलैंड का, ठीक है। सेकंड रैंक सेकंड रैंक फिनलैंड का है और थर्ड रैंक जो है वो है स्वीडन का। ओके फ्रेंड्स, और इंडिया का रैंक देख लेते हैं। इंडिया का रैंक जो इस बार आया है वो आया है 140, ठीक है। 2019 में 140 रैंक आया है, टोटल 180 कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं। और लास्ट ईयर जो इसका रैंक आया था वो आया था 138, यानी कि इस साल जो दो रैंक जो है इंडिया पीछे चला गया है। और फ्रेंड्स लास्ट के आपको भी लास्ट के दो रैंक भी आपको पता होने चाहिए। 180 पोजीशन पर जो इस बार कंट्री आई है वो है तुर्कमेनिस्तान और 179 पर जो कंट्री आई है वो है नॉर्थ कोरिया। ओके फ्रेंड्स, अब थोड़ा सा नॉर्वे के बारे में देख लेते हैं, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि सबसे पहले मैप में देख लीजिए, ये हमारा नॉर्वे, ठीक है। नॉर्वे की जो करेंसी है, सबसे पहले हम कैपिटल देखते हैं। नॉर्वे की जो कैपिटल है वो है ओस्लो, राइट। उसकी जो करेंसी है वो है नॉर्वेजियन क्रोन। पीएम है वहाँ के प्राइम मिनिस्टर है एर्ना सोलबर्ग और किंग है हराल्ड वी, ठीक है। ये थोड़े से फैक्ट्स थे नॉर्वे के बारे में। अगला प्रश्न है हमारा, किस देश के प्रधानमंत्री सोम्योलो माइबो माइगा ने इस्तीफा दे दिया है? यानी कि ये बताना है कि किस कंट्री के जो प्रधानमंत्री थे जिनका नाम सोमोयोलो मायुबे माइगा है, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। आंसर is माली, यानी कि माली कंट्री के ये प्रधानमंत्री है जो कि पिक्चर में भी आपको दिखाई दे रही है। ये है सोमो माइबो माइगा, ठीक है, याद रखिएगा इन्होंने जो है इस्तीफा दे दिया है। अब थोड़ा सा माली के बारे में भी देख लेते हैं। ओके, माली की जो कैपिटल है सबसे पहले आप मैप में देख लीजिए, ये रहा माली, ठीक है। इसकी जो कैपिटल है वो है बमाको, करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक, और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है इब्राहिम बोबाकर केटा, ठीक है, याद रखिएगा इसके प्रेसिडेंट है इब्राहिम बोबाकर केटा, और प्रधानमंत्री तो आपको पता है कि उन्होंने जो है इस्तीफा दे दिया है। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में कितने भारतीय शांति सैनिकों को संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया है? इसके जो ऑप्शंस हैं वो 250, 125, 170, 150। इसका जो सही उत्तर है फ्रेंड्स वो है डी, यानी कि 150 जो भारतीय जो सैनिक है जिन्हें भारतीय शांति सैनिकों को जो है संयुक्त राष्ट्र की ओर से पदक सम्मानित, पदक से जो है सम्मानित किया गया है। ये एक यूएन का यानी कि यूनाइटेड नेशन का एक शांति मिशन था जिसमें भारतीयों ने, भारतीय सैनिकों ने जो है पार्टिसिपेट किया था, जिसके बाद उन्हें जो है 150 भारतीय सैनिकों को जो है शांति संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं फ्रेंड्स इसके बारे में कि यूनाइटेड नेशन के बारे में थोड़े से फैक्ट्स देख लेते हैं। यूनाइटेड नेशन है जो कब स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क में, यूएसए में, ठीक है। और सेक्रेटरी जनरल है जो इसके वो है एंटोनियो गुटेरेस, और इसके जो डिप्टी एसजी है वो है अमीना जे मोहम्मद, ठीक है। ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है यूनाइटेड नेशन के बारे में जो आपको पता होनी चाहिए। अब थोड़ा सा देख लेते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि इसका जो प्राइस है ये दिया गया था हमारा साउथ सूडान के अंदर, ठीक है। जो ये शांति पुरस्कार है ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा साउथ सूडान के अंदर दिया गया। तो अब सो थोड़ा सा साउथ सूडान के अंदर बारे में भी हम इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। इसकी जो कैपिटल है वो है जुबा, करेंसी है साउथ सुडानीज पाउंड, और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है साल्वा केर मायाडिट, ठीक है। याद रखिएगा मायाडिट इसके जो है प्रेसिडेंट है। ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है जो कि आपको पता होनी चाहिए सूडान के बारे में। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में ड्यूश बैंक ने भारत के सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति की है? इसका जो सही उत्तर है फ्रेंड्स वो है कौशिक शप्रिया, यानी कि कौशिक शप्रिया को जो है इस बार ड्यूश बैंक ने भारत के सीईओ के रूप में इसकी नियुक्ति की है। इससे पहले कौन थे? इससे पहले थे रवनीत गिल। ठीक है, ये भी याद रखिए, इससे पहले रवनीत गिल थे। याद रखिएगा कि हम भारत के अंदर जो ब्रांच है ड्यूश बैंक की, उसके बारे में बात कर रहे हैं, उसका जो सीईओ है वो कौशिक शप्रिया है। अब देख लेते हैं ड्यूश बैंक के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जर्मनी के अंदर। इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 10 मार्च 1870 के अंदर और इसके जो चेयरमैन है वो है पॉल अचलेंटर और सीईओ है इसके क्रिश्चियन सेविंग। ठीक है, याद रखिए क्रिश्चियन सेविंग इसके जो है सीईओ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में जेरी कोब का निधन हो गया, वह कौन थी? आपको बताना है कि जेरी कोब कौन थी, वो किस फील्ड से रिलेटेड थी। इसका आंसर है वो है पायलट, यानी कि जेरी कोब एक पायलट थी जो कि अमेरिका की पायलट थी। ठीक है, याद रखिएगा। और ये उनकी पिक्चर है, आप पिक्चर में देख सकते हैं जेरी कोब के बारे में। आपको ये भी इंफॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि फ्रेंड्स, जो अमेरिका के अंदर जो है स्पेस में जाने के लिए जो एक पायलट के लिए जो एक एग्ज़ाम होता है अमेरिका के अंदर, ठीक है, उसके अंतरिक्ष में जाने के लिए एक परीक्षा पास करनी पड़ती है। और जै, जेरी कोब एक पहली जो अमेरिकन महिला थी जिन्होंने ये परीक्षा पास की थी और ये परीक्षा उन्होंने 1961 में पास की थी, याद रखिए। और इनकी जो अब एज हो गई थी वो 88 इयर्स के हो गए थे अब ये, जिनका अब ये देहांत हो गया है। ठीक है, ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी इनके बारे में, याद रखिएगा। अब थोड़ा सा देख लेते हैं यूनाइटेड किंगडम के बारे में, ठीक है, यूनाइटेड सॉरी यूनाइटेड स्टेट्स के बारे में, यूएस के बारे में। तो इसकी जो कैपिटल है वो है वाशिंगटन, करेंसी है यूएस डॉलर और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है डोनाल्ड ट्रंप, जो कि वेरी फेमस पर्सनैलिटी है, आप सबको पता ही है इसके बारे में। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस बैंक ने रवांडा को दो सौ छियासठ पॉइंट साठ मिलियन का ऋण प्रदान किया है? इसका आंसर है वो है सी, यानी कि एग्जिम बैंक। इसकी जो फुल फॉर्म है वो है export import bank of India, जिसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। इसका हेड हेडक्वार्टर वो है मुंबई में और इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर है, एमडी है, वो है डेविड रेस्क्यूना। ठीक है, याद रखिएगा एग्जिम बैंक ने जो है रवांडा को दो सौ छियासठ पॉइंट साठ मिलियन डॉलर का जो है ऋण दिया है। ये लोन किसके लिए दिया है, किस मोटिव से दिया गया है? ये लोन दिया गया है कि वहाँ की जो कृषि विकास करने के लिए और सड़क परियोजना के लिए ये ये लोन दिया गया है। अब थोड़ा सा रवांडा के बारे में देख लेते हैं। रवांडा ये रहा कंट्री, ओके। अब इसकी कैपिटल के बारे में देख लेते हैं। इसकी जो कैपिटल है वो है किगाली, करेंसी है रवांडन फ्रैंक, प्रेसिडेंट है पॉल कागेमे और इसके जो पीएम है वो है एडवर्ड नेग्रेंटे। ठीक है, याद रखिएगा थोड़ी सी इसके बारे में ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में सातवां चीन अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता मेला कहाँ शुरू हुआ? इसका राइट आंसर है वो है सी, यानी कि शंघाई में। जो सातवां चीन अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता मेला है वो शंघाई में इस बार शुरू हुआ है। और ये मेला किस मोटिव से इस, जो ये प्रतियोगिता मतलब कि एग्जीबिशन लगा हुआ है ये मेले का, इसके अंदर जो है पांच तरह के जो एग्जीबिशन के अंदर जो पांच तरह की चीज़ें शो होगी वो कौन सी, जैसे कि प्रोफेशनल टेक्नोलॉजी के बारे में, टेक्नोलॉजी इनोवेशन के बारे में, ट्रेड सर्विस के बारे में जो है ये एग्जीबिशन लगा हुआ है। चलिए अब थोड़ा सा चीन के बारे में भी देख लेते हैं, जो आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए चाइना के बारे में वो है उसकी कैपिटल क्या है, बीजिंग। करेंसी है रेनमिनबी, जो कि हार्ड करेंसी के रूप में भी देखी जाती है। और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। ठीक है, याद रखिए शी जिनपिंग इसके जो है प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस बैंक का गृह फाइनेंस के साथ विलय हो गया है? इसका जो सही उत्तर है वो है बंधन बैंक। बंधन बैंक का जो है गृह फाइनेंस के साथ जो है विलय हो गया, यानी कि मर्ज कर दिया गया। अब थोड़ा सा बंधन बैंक के बारे में भी देख लेते हैं। बंधन बैंक की जो स्थापना है वो 23 अगस्त 2015 को हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कोलकाता में। इसके जो सीईओ है वो चंद्रशेखर घोष और चेयरपर्सन है डॉक्टर अनूप कुमार सिन्हा। और इसकी जो टैगलाइन है वो है आपका भला, आपका भला सबकी भलाई। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी जो टैगलाइन है वो है आपका भला सबकी भलाई। ठीक है फ्रेंड्स, ये बंधन बैंक के बारे में थोड़ी सी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन थी। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस शहर की police ने दो हेल्पलाइन नंबर शुरू किए हैं? इसका आंसर है वो है दिल्ली, यानी कि दिल्ली police ने जो है दो हेल्पलाइन नंबर शुरू किए। ये दो हेल्पलाइन नंबर किस किस चीज़ के लिए शुरू किए? एक तो किया उन्होंने ध्वनि प्रदूषण के लिए और दूसरा किया है भीड़ की हिंसा का, जो भीड़ की हिंसा को रोकने के लिए भी ये नंबर जारी किया गया है। अब आपको नंबर के बारे में भी थोड़ा सा पता होना चाहिए। पहला नंबर है वो है one double five two seven zero, ये पहला नंबर है। और दूसरा नंबर है जो है वो है one double five two seven one. ये दो नंबर है जिसके बारे में जो है दिल्ली police ने जो है हेल्पलाइन हेल्पलाइन नंबर शुरू किया। ये twenty four by seven hour जो है आपके लिए अवेलेबल रहेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में कौन सी भारतीय महिला ब्रिटेन की फेलो रॉयल सोसाइटी की सदस्य बनी है? इसका आंसर है वो है बी, यानी कि गगनदीप कांग। गगनदीप कांग ऐसी फर्स्ट भारतीय महिला है जो कि ब्रिटेन की फेलो रॉयल सोसाइटी की सदस्य बनी। इससे पहले कोई भी फेलो रॉयल सोसाइटी का सदस्य नहीं बना, इसलिए आपको इसका नाम याद होना चाहिए। ये उनकी पिक्चर है, आप देख सकते हैं गगनदीप कांग की। सो आप अच्छे से याद कर लीजिए, इसके क्वेश्चन के आने के जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि फर्स्ट महिला है, इससे पहले कोई भी रॉयल सोसाइटी का सदस्य नहीं था। ठीक है, अब थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं यूनाइटेड किंगडम के बारे में। ठीक है, ब्रिटेन के बारे में इसकी जो कैपिटल है वो है लंदन, करेंसी है वो है पाउंड स्टर्लिंग इसके जो प्राइम मिनिस्टर है वो है थेरेसा मे, ठीक है, याद रखिएगा थेरेसा मे इसके जो है प्राइम मिनिस्टर है। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश हेल्पलाइन नंबर 112 में शामिल हुए हैं? इसका आंसर है वो है 20, यानी कि 20 ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है जो कि 112 हेल्पलाइन नंबर में शामिल हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2019 में कितने उत्पादों को अब तक जीआई टैग मिला है? इसका आंसर है वो है 14, यानी कि 14 ऐसे टैग है जीआई टैग, यानी कि जो जियोग्राफिकल जो आइडेंटिफिकेशन दी जाती है ये भी 14 उत्पादों को अभी तक मिल चुकी है, ठीक है। थोड़ा सा और, और सबसे पहले जो जीआई सबसे पहले इंडिया के अंदर जो जीआई दिया गया था वो फर्स्ट प्रोडक्ट कौन सा था, वो था दार्जिलिंग टी। आपको थोड़ा सा जीआई के बारे में बता देती हूँ कि जीआई मतलब कि जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन, इसका मतलब है कि जीआई टैग उसे दिया जाता है जो किसी पर्टिकुलर जगह पर पाए जाते हैं या फिर किसी पर्टिकुलर जगह का कोई चीज़ फेमस होती है किसी पर्टिकुलर जगह की, तो उसे एक जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन दी जाती है, अलग से यूनिक नेम दिया जाता है। सो अब तक जो है 14 प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिल चुका है 2019 में। सबसे पहला जो था वो था दार्जिलिंग टी को 2014 में मिला था, ठीक है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि सबसे पहले किसे दिया गया था। और जो लास्ट में अब 2019 में जो लास्ट टैग दिया गया है वो दिया गया है केरल का मयूर गुड़ को, ठीक है। अब देख लेते हैं वो कौन-कौन से प्रोडक्ट है। सबसे पहले है कर्नाटक से जिस प्रोडक्ट्स को मिला है वो है Coorg arabica coffee, Chikmagalur arabica coffee, ये जितनी भी कॉफ़ीज़ है इन्हें दिया गया। और इसके अंदर सिरसी सुपारी भी है जो कि कर्नाटक की है, जिसे जीआई टैग दिया गया है। केरल से जो मैंने अभी बताया था वायनाड रोबस्टा कॉफ़ी और इसका मयूर गुड़ जो कि सबसे लेटेस्ट जीआई टैग मिलने वाला प्रोडक्ट है। अगला है आंध्र प्रदेश से मिला है अरकू वैली अरेबिका कॉफ़ी को, हिमाचल प्रदेश से चुल्ली तेल, काला जीरा और छत्तीसगढ़ से मिला है जीरा फूल और उड़ीसा से मिला है कंधमाल हल्दी, तमिलनाडु से मिला है इरोड हल्दी। ये तो कंप्लीट जीआई थे जिन्हें जो है अभी 2019 के अंदर जो है इन्हें जीआई टैग दिया गया है इन प्रोडक्ट्स को। सो फ्रेंड्स, ये तो है आज का हमारा टेस्ट क्वेश्चन। जैसे कि आप सबको पता है और मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी आपको बताया था कि मैं आपको लास्ट में टेस्ट दूंगी। सो, आज का हमारा टेस्ट क्वेश्चन है वो है किस देश ने अपना पहला उपग्रह रावण वन अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? इसके ऑप्शन है श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और भारत। इनमें से आपको बताना है, इन चारों में से आपको जो सही आंसर लगता है, ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया भी है। सो टेस्ट देने का मेरा यही मोटिव रहता है कि आप जो है आपके साथ के साथ रिवीजन भी होती रहे, जो मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो मैं आपको टेस्ट में भी कवर करवा देती हूँ। सो फ्रेंड्स, आप जरूर टेस्ट का आंसर दीजिए, इसका आंसर आपको कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में। और साथ में फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और आज हमारे छः बजे नायब तहसीलदार की जो है लाइव क्लास होती है उसमें आ जाएगा। और आठ बजे हमारी NTPC, Railway या SSC के किसी भी एग्जाम की जो है लाइव क्लास होती है जिसके अंदर हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। सो आप सभी लोग आ जाइएगा। Thank you so much friends, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।